जय श्री कृष्णा मेरे सभी भाइयों को। और दोस्तों, आज हम बात करेंगे Ahir_रेजीमेंट के मुद्दे के ऊपर, जो कि आज के समय में बहुत ज़रूरी हो गया है। सरकार हमारी मांग को बिल्कुल भी नहीं मान रही है। और Ahir_रेजीमेंट की बात करें तो यह लगभग 4 फरवरी 2022 से खेड़की दौला गुरुग्राम में यह धरना चला हुआ है। और हमारे यादव समाज के भाई निरंतर प्रयास कर रहे हैं कि जल्द से जल्द भारतीय सेना में Ahir_रेजीमेंट का गठन हो। उसके लिए हमने बीच-बीच में कई रैलियां और धरने प्रदर्शन भी जारी रखे हैं। और उसी को देखते हुए आने वाली 2022 की 23 सितंबर को एक बहुत बड़ा दिल्ली में आंदोलन होने वाला है। मैं आपको बता देता हूँ, दिल्ली जंतर मंतर में बहुत बड़ा आंदोलन होने वाला है Ahir_रेजीमेंट को लेकर। पूरी दिल्ली ब्लॉक की जाएगी। जितने भी मेरे भाई हैं, सभी भाई, सभी भाइयों से निवेदन है ज़्यादा से जन-, ज़्यादा संख्या में आए और भाई अपनी हक की लड़ाई लड़ें। आज अगर हम सब इकट्ठा नहीं हो पाएंगे तो भाई कभी नहीं हो पाएंगे। तो ये सबसे अच्छा तरीका है कि 23 तारीख को हम ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ पर पहुँचे और सरकार को ये दिखा दे कि हम क्या कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं Ahir_रेजीमेंट क्यों ज़रूरी है। ये सब जानते हैं कि जिन, जिन लोगों ने अंग्रेज़ों के तलवे चाटे, उनकी गुलामियाँ सहन की, उनको रेजिमेंट मिल गई। लेकिन एक वीर अहीर ही ऐसी लड़ाकू कौम थी जिन्होंने कभी अंग्रेज़ों के तलवे और उनकी गुलामी सहन नहीं की। इसकी बहादुरी की तो हम क्या ही बात करें। जितनी बहादुरी इसकी जितनी बहादुरी है, मुझे नहीं लगता कि अदर कास्ट इसकी टक्कर भी ले सकती है। इसको हमने देश के लिए बहुत कुछ न्योछावर किया है। और हम बात करें इसके वीरता के पदक की, तो 4 अशोक चक्र, 3 शौर्य चक्र, 6 कीर्ति चक्र और 2 जॉर्ज क्रॉस और 1 परमवीर चक्र, 1 विक्टोरिया क्रॉस, आज़ाद हिंद फौज के 5 वीरता पदक और एक वीरों में वीर, वीर अहीर का पदक भी इसे सम्मानित किया गया है। तो ऐसे में क्यों ना Ahir_रेजीमेंट बनाई जाए। और हम बात करें अहीरों के युद्ध की, तो शायद ही वीर अहीर कौम के जितने युद्ध किसी ने लड़े होंगे। अगर उनकी 7 पीढ़ियां भी बीत जाएं तब भी इन अहीरों का बलिदान वो चुका नहीं पाएंगे। तो अंग्रेज़ों के खिलाफ सत्रह सौ उनचालीस में लड़ते लड़ते राव बालकिशन और उसकी पाँच हज़ार यादवों की सेना शहीद हो गई। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के महानायक राजा राव तुलाराम जी ने भी अंग्रेज़ों से लोहा लिया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को आगे बढ़ाया। और वो तो राव तुलाराम ऐसा शेर था जिस जो कभी अंग्रेज़ों के तलवे नहीं चाटे, अंग्रेज़ों की गुलामी सहन नहीं की, अंग्रेज़ उसके नाम से ही कांपते थे। राजा राव तुलाराम जी के ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है पहले से ही, आप चाहो तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख लेना। और अगर बात की जाए प्रथम स्वतंत्रता सेनानी, तो भी भारत का प्रथम यादव ही था और वो भी अहीर था। उसका नाम था वीर अलगुमुथु कोणे, जो कि तमिलनाडु का यादव था, जो सब पहला भारतीय स्वतंत्रता सेनानी था। इसके बाद हम बात करें प्रथम विश्व युद्ध की, उसमें भी लगभग बारह हज़ार आठ सौ अहीर शहीद हुए। और उसके बाद हम बात करें द्वितीय विश्व युद्ध की, उसमें भी उन्नीस हज़ार यादव सैनिक शहीद हुए। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस हाजीपुर, नाथुला, बड़गाम, कारगिल, रेजांगला जैसे युद्ध में अनेक युद्धों में अहीरों ने अपनी शहादत दी। सबसे बड़ा शौर्य दिवस रेजांगला दिवस उन्नीस सौ बासठ में तेरह कुमाऊं रेजिमेंट के 114 वीर अहीरों ने तीन हजार चीनी सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया और उनको लद्दाख में वहीं का वहीं रोक दिया। और लद्दाख आज भारत का हिस्सा है उन वीर अहीरों की वजह से। उसके बाद कारगिल जैसे युद्धों में भी लगभग 500 सैनिक शहीद हुए थे भारत के, जिनमें से निन्यानवे सैनिक यादव थे। लगभग नब्बे से सौ के बीच में यादव सैनिक शहीद हुए। उसके अलावा भी अनेक गुमनाम ऐसे हैं जो कभी इस देश के सामने आए नहीं, और उन वीरों ने, उन वीर हीरो ने इतनी शहादतें दी कि देश पर शायद ही किसने इतनी, किसी ने इतनी शहादत दी होगी। तो उन वीरों के सम्मान में हमें Ahir रेजीमेंट चाहिए, उन वीरों के सम्मान के लिए Ahir रेजीमेंट चाहिए। और भाई इसको हम लेकर रहेंगे। 23 सितंबर को सभी को आना है दिल्ली जंतर मंतर, और सरकार को हम दिखा देंगे कि हम क्या चीज़ हैं। Ahir रेजीमेंट हक है हमारा। जय यादव, जय माधव, शान से कहेंगे जय दादा कृष्ण।